ये पार्ट सेकेंड ईयर के विद्यार्थियों, हम उद्धव शतक के पदों की व्याख्या कर रहे थे। उद्धव शतक का प्रसंग है कि गोपियाँ निर्गुण निराकार ब्रह्म ब्रह्म ज्ञान के उपदेश को न स्वीकार करके उद्धव जो ब्रज में पधारे हुए हैं, उनको खरी खोटी सुनाती हैं और कहती कि हमें तुम्हारे निर्गुण निराकार से कोई लेना देना नहीं है, कोई सरोकार नहीं है, हमें हमारे प्रियतम गोविंद कृष्ण ही प्रिय कृष्ण ही हमारे प्रियतम ही श्री कृष्ण हैं, हमें तुम्हारे ब्रह्म से और जो भी निर्गुण निराकार है भला उसकी साधना हम कैसे कर सकते हैं। वे उद्धव के निर्गुण ज्ञान मार्ग के दिव्य उपदेश को अस्वीकार करती हैं और उसकी खिल्ली उड़ाती हैं, विभिन्न प्रकार की व्यंग्योक्तियों से अपनी बात वो उसके समक्ष रखती हैं। प्रस्तुत पद में है, मैं पद का पाठ कर रही हूँ आपके समक्ष। ल्याए लादी बादी ही लगावन हमारे गरे, हम सब जानी कहाँ सुजस कहानी ना, कहे रत्नाकर गुनावन गोविंद हूँ के गुणन अनंत बेधी समेटी समानी ना। हाथ बिन मोल हूँ बिको न मग हूँ मैं कहूँ, तापे बटबार टोल ल्योय है लुभानी ना। केती मिली मुक्ति बर वधु के कुबर में, उबर भई जो मधुपुर में न समानी। उद्धव कहते हैं गोपियों से कि तुम निर्गुण निराकार की उपासना करोगे तो तुम्हें मुक्ति प्राप्त हो जाएगी, जबकि उन्हें उस मुक्ति का कोई लोभ नहीं है, उन्हें मुक्ति की आकांक्षा नहीं है कि हमें मोक्ष या मुक्ति नहीं चाहिए। उस मोक्ष मुक्ति के लिए वो किस भांति उद्धव को खूब छकाती हैं, जो प्रस्तुत पद में देखिए। वो कहते हैं कि ल्याए लादी बादी ही लगावन हमारे गरे, हे उद्धव तुम व्यर्थ में ही इस मुक्ति के उपदेश को, इस ज्ञान मार्ग के उपदेश को, निर्गुण निराकार ब्रह्म की उपासना के उपदेश को लाद कर हमारे गले में डालने के लिए आए हो। अर्थात तुम जिस कार्य के लिए आए हो वो तुम्हारा उद्देश्य व्यर्थ है, सारहीन है। अब हम इसे अच्छी तरह से जान गए हैं। हम सब जानी, हम सब जान गए हैं कि जो ये सुजस कहानी, इस ये कोई सुयश की कहानी नहीं है और हम इसे और अधिक नहीं सुनना चाहते। हमें तुम्हारे उपदेश कर्ण प्रिय नहीं लग रहे हैं। कहे रत्नाकर गुनावन गोविंद हूँ के गुणनी अनंत बेधी समिति समानी ना। अर्थात गोपियाँ कहती हैं कि रत्नाकर के द्वारा कहा जा रहा है कि गुणाकर गुणों के खान गोविंद हैं, वही हमें प्रिय हैं। अब तुम उन गुणाकर गुणों, अपार गुणों के जो कृष्ण हैं, हमारे प्रियतम हैं, अब उनके समक्ष तुम मुक्ति का बखान कर रहे हो, वो हम हमें नहीं चाहिए, क्योंकि वो जो मुक्ति है वो श्री कृष्ण के समक्ष, उनके प्रेम के समक्ष, उनके मनमोहक सुदर्शन रूप के समक्ष कहीं नहीं समा सकती है, कहीं भी नहीं ठहर सकती है। हाथ बिन मोल हूँ बिकी ने मग हूँ मैं कहूँ।
तापे बटमार टोल लाए है लुभानी ना, अर्थात बड़े दुख की बात है कि तुम्हारी ये मुक्ति का जो उपदेश है वो वस्तु में बिना मोल के बिकने वाली वस्तु जितना भी मूल्य युक्त नहीं है, अर्थात ये बहुत ही मूल्यहीन है, कोई इसको खरीदना नहीं चाहता, कोई इसको स्वीकार नहीं करना चाहता, कोई इसको ग्रहण भी नहीं करना चाहता, क्योंकि ये तुम्हारी मुक्ति का उपदेश है, मुक्ति के उपदेश रूपी वस्तु है, ये बिना मूल्य के भी नहीं बिकती, अर्थात इसको कोई फूटी कौड़ी में भी इसको नहीं खरीदेगा। और तुम कृष्ण के बदले कृष्ण का परित्याग करके हमें इसको सिखाने आए हो, बड़े मूर्ख हो तुम। तापे बटमार टोल लो है लुभानी, और जो है लोभी डाकुओं का समूह है, बटमार टोल अर्थात डाकुओं का समूह है, वो भी प्रलोभन में इसे नहीं लूट सकता। अर्थात जो लोभी डाकू होते हैं वो मूल्यवान वस्तुओं को लूट लेते हैं, वो तो उन्हें भी प्रिय नहीं है, वो इस मुक्ति को वो भी नहीं लेना चाहेंगे। अर्थात तुम कह रहे हो कि ये बहुत ही अनमोल है, अमूल्य है, मुक्ति की जीवन में कामना करनी चाहिए, तो इसे तो कोई भी, ये बिना मोल की वस्तु है, न लोभी डाकू लेंगे और न कोई साधारण व्यक्ति इसे ग्रहण करेगा। उधो, एक बात तुम हमें बताओ कि मुक्ति तुम्हें कितनी मिल गई वहाँ पर, मधुपुर अर्थात उस मथुरा में कितनी मुक्ति मिल गई? ऐसी कि जो कुबड़ी है, कुबड़ी का प्रसंग आप सभी जानते होंगे कि कृष्ण की एक बहुत अधिक प्रिय एक असुंदर स्त्री थी जिसके कुबड़ निकला हुआ था, लेकिन वो कृष्ण की अनन्य भक्त और प्रेमिका थी और भगवान ने उसके कुबड़ को समाप्त करके उसे भक्ति का वरदान दिया था। गोपियाँ उसी कुबड़ी का यहाँ पर प्रसंग बता रही हैं कि ऐसी कितनी मुक्ति तुम्हें उस श्रेष्ठ कुबड़ी से प्राप्त हो गई है जो अधिक मात्रा होने पर उस मथुरा में नहीं समा पाई है। बर केती मिली मुक्ति बर बधु के कुबर में, अच्छा उसके कुबर में कितनी मुक्ति प्राप्त हो गई है जिससे तुम्हारी जो मथुरा नगरी है वो उबर नहीं पाई है, उसमें समा नहीं पाई है, और तुम अधिक होने के कारण उस मुक्ति का उपदेश लेकर के हमारे ब्रजवासियों के समक्ष में आ गए हो। इसमें गोपियों का कटाक्ष है और उस मुक्ति की निसारता और निरर्थकता का भाव प्रतिपादित किया गया है। अगला पद है विद्यार्थियों, हम प्रत्यक्ष के प्रमाण अनुमाने नाही तुम भ्रम भोर में भले ही बहिबो करे, कहे रत्नाकर गोविंद ध्यान धारे हम, तुम मनमानो ससा सिंह गहीबो करो, देखती सो मानिनी है सूधो न्याव जाननी है, ऊधो तुम देखी अदेख रहीबो करो, लखी ब्रज भूप रूप अलख अरूप ब्रह्म, हम न कहेंगी तुम लाख कहीबो करे। प्रस्तुत पद में गोपियों का दृढ़ निश्चय है कि वो जो अदृश्य है, अलख है, निराकार है, अगोचर ब्रह्म है, उसकी वो आराधना नहीं करेंगी, नहीं स्वीकार करेंगी। उनका दृढ़ निश्चय है, उनकी निष्ठा कृष्ण में है, अलख अगोचर में नहीं है। तो वो उद्धव को दो टूक शब्दों में स्पष्टतः अपनी, अपना निर्णय सुना देती हैं कि हे उद्धव, अब गोपियाँ हैं, वो प्रत्यक्ष में ही विश्वास करती हैं, अर्थात श्री कृष्ण हमारे प्रत्यक्ष हैं, वो हमारे साथ रहे हैं, हमने उन्हें देखा है, हमने उनसे प्रेम किया है और अब हम तुम्हारे उस अरूप और अलख ब्रह्म है, उसको, उसका कोई अनुमान हम नहीं करना चाहती, उस अनुमान में हमारा विश्वास नहीं है, हमारी निष्ठा नहीं है, हम उसके बारे में नहीं सोचना आते। अर्थात प्रत्यक्ष के लिए प्रमाण की आवश्यकता ही नहीं होती, तो साक्षात ब्रह्म, साक्षात श्री कृष्ण हमारे इष्ट हैं, प्रिय हैं, तो फिर भला हम तुम्हारे निर्गुण निराकार की ओर क्यों हम दौड़ेंगे। तुम भ्रम भोर में भले ही बहिबो करे, भ्रम भोर, जल का भंवर, जल का भंवर गोल गोल घूमता है और व्यक्ति उसमें डूब के डूब जाता है, बाहर नहीं निकल पाता। उसी भांति गोपियाँ उद्धव को कह रही हैं कि तुम उस निर्गुण निराकार ब्रह्म के ब्रह्म के ब्रह्म रूपी जलाव्रत में भले ही बह, बह, बहते रहो, तुम अपने आप में प्रसन्न रहते रहो, लेकिन हम तो गोविंद ध्यान धारे हैं, अर्थात हमने तो उस गोविंद का ही ध्यान धारण कर रखा है, अर्थात हम तो श्री कृष्ण का ही ध्यान करती हैं। हे उद्धव, तुम मनमानो ससा सिंह गहीबो करो, देखती सो मानिनी है, सूधो न्याव जाननी है, उधो तुम देखी अदेख रहीबो करे। अर्थात हे उद्धव, तुम तो क्या करते हो, मनमानी करते हो। ससा सिंह, खरगोश का सिंह, जैसे खरगोश का सिंह वास्तव में कोई वस्तु नहीं होती है, वो एक कोई सोचे कल्पना करे तो भले कर ले, तुम भी कोई निर्गुण निराकार ब्रह्म जैसी कोई वस्तु नहीं है और तुम उसकी खरगोश के सींग की भांति ग्रहण करके उसको पकड़ करके बैठे हो, अपनी मनमानी कर रहे हो और तुम्हारी इच्छा है ऐसा तुम करना चाहते हो, लेकिन हे उद्धव, हम उसे नहीं मान सकते। तुम चाहे मनमानी करते हुए खरगोश के सींग की भांति एक अस्तित्वहीन कल्पना युक्त निर्गुण ब्रह्म की आराधना करते रहो, हम तो क्या हैं, सीधी सीधी सच्ची सूधो न्याय, सीधा सा न्याय जानते हैं कि जो रूपहीन है उस ब्रह्म की जो हमें दिखाई नहीं देता है, हम उसको नहीं मान सकते हैं। उधो तुम देखी अदेख रही वो करे, हे उधो, ये तुम जो देख रहे हो उसको तो अनदेखा कर रहे हो, अर्थात जो श्री कृष्ण प्रत्यक्ष हैं, जिनका अस्तित्व है, उनको तो तुम अदेखा कर रहे हो और जो अदेखा अलग ब्रह्म है उसको साधने की बात कर रहे हो, कितना विरोधाभास है। हे उद्धव, हम तुम्हारे रूपहीन ब्रह्म की उपासना करके सौंदर्यवान मनमोहक रूप वाले श्री कृष्ण की उपासना ही करेंगे, हम उसका परित्याग नहीं कर सकते। ये हमारा ऐसा दृढ़ निश्चय है, दृढ़ विश्वास है और ये अंतिम अंतिम हमारा निर्णय है। तुम व्यर्थ में अपनी ऊर्जा और समय हमारे समक्ष गंवा रहे हो, हम तुम्हारी बात किसी भी भांति मानने वाले नहीं हैं।
अगला, अगली पंक्तियाँ हैं, लखी ब्रज भूप रूप अलख अरूप ब्रह्म, हमने कहेगो तुम लाख कहिवो करे। लखी ब्रज भूप, ब्रजभूप अर्थात ब्रज के राजा, अर्थात श्री कृष्ण जो ब्रज के राजा हैं उनका रूप हमने देखा है, हम उनके रूप से ही परिचित हैं, उनकी मनमोहक मधुर मूर्ति को हमने देखा है, लेकिन तुम उन्हें देखकर भी नहीं दे रहे हो और तुम उनको निर्गुण निराकार ब्रह्म की संज्ञा प्रदान कर रहे हो। ये तुम्हारी इच्छा है, भला तुम कितना भी उनको अरूप ब्रह्म कहो, निर्गुण निराकार ब्रह्म कहो, लेकिन जिसको हम साक्षात देख रहे हैं, श्री कृष्ण के मनमोहक सौंदर्यमय रूप को हम देख रहे हैं, उसको भला निर्गुण निराकार ब्रह्म हम कैसे मान सकते हैं? कैसी विचित्र सी बात कर रहे हो उद्धव। हे उद्धव, हम न कहेंगे तुम लाख कही वो करो, और हम तो उनको निर्गुण निराकार ब्रह्म की संज्ञा बिल्कुल भी नहीं देंगे, ये पदनाम उनको बिल्कुल भी नहीं देंगे, कम से कम हम उनको ऐसा नहीं करेंगे। तुम भले ही एक बार नहीं अनेकों बार लाख बार कहते रहो, तुम भले ही रट लगाए रखो, अनंत बार कहते रहो, लेकिन तुम्हारे इन उपदेशों का, तुम्हारे इन वचनों का हम पर कोई भी प्रभाव नहीं होने वाला है। तुम यहाँ से प्रस्थान कर जाओ, ऐसा हम चाहते हैं। तो प्रस्तुत पद में विद्यार्थियों, गोपियाँ अपना दृढ़ निश्चय सुना देती हैं और उस निर्गुण निराकार को उन्होंने खरगोश का सींग कह करके बहुत ही सुंदर उपमा कवि ने यहाँ पर, कवि रत्नाकर जी ने दी है कि जैसे खरगोश के सींग का कोई अस्तित्व नहीं है, वैसे ही उस निर्गुण निराकार का भी कोई अस्तित्व नहीं है, ऐसा गोपियों का मानना है, ऐसे गोपियों के विचार हैं। अगले पद का मैं पाठ करती हूँ। रंग रूप रहित लखात सबही, रंग रूप रहित लखात सबही है हमें, वैसो एक और ध्याई धीर धरी है कहा। कहे रत्नाकर जरी है विराहनल में, और अब ज्योति को जगाई जरी है कहा। राखो धरी ऊधो उते अलग अरूप ब्रह्म, तासो काज कठिन हमारे सरी है कहा। एक ही अनंग साधी साध सब पूरी अब, और अंग रहित आराधी कही है कहा। विद्यार्थियों, वही प्रसंग चल रहा है, एक ही बात है जिसको गोपियाँ अनेक आनी भांति अनेक रूप से अनेक प्रकार से उन अपने विचारों को रखती है। सूर इसमें, सूर के सूर सागर में भी ये प्रसंग है और वो बहुत ही बहुत ही मनमोहक है। गोपियाँ एक से बढ़कर के एक कटाक्ष करती हैं, तीखा व्यंग करती हैं और वो एक ही मंतव्य को अनेक शब्दों में सूरदास ने उसका बड़ा ही सुंदर वर्णन किया है। कहीं भी पुनरावृत्ति का आभास नहीं होता है। कवि रत्नाकर ने भी उसी प्रसंग को, निर्गुण और सगुण के प्रसंग को गोपियों और उद्धव के संवाद के माध्यम से अनेक वाणियों में, अनेक वचनों और पंक्तियों के द्वारा एक लंबे रूप में वर्णित किया है, अनेक पदों में जिसके आधार पर कवि ने सौ से अधिक पदों की रचना कर दी। तो प्रस्तुत प्रसंग वही चल रहा है कि जो रंग रूप रहित है उसको हम देख नहीं सकते। उद्धव का मानना है कि तुम निर्गुण निराकार की उपासना करो, लेकिन गोपियाँ कहती हैं कि हे उद्धव, रंग रूप रहित लखात सबई है हमें, हम तो वैसे ही विरह की दशा में हैं, विरह अग्नि में जल रही हैं और हमें कृष्ण के, हमारे कृष्ण का सानिध्य हमें प्राप्त नहीं है, तो हमारे प्रिय हमारे साथ नहीं, तो हमें वैसे ही इस सृष्टि की, इस संसार की सभी चीज़ें अरूप दिखाई दे रही हैं, रंग रूपहीन हैं, हमें उनमें कोई सौंदर्य, कोई रुचि और कोई सुख हमें दिखाई नहीं देता है। तो हम तो वैसे ही विरह की दशा में हैं, विरह नल में हैं हम तो, और रंग रूप रहित सारी चीज़ें हमें वैसे ही दिखाई दे रही हैं। ऊपर से तुम आकर के और किसी अत्यधिक और अधिक हमें निराकार ब्रह्म की ध्यान करने की बात करें तो भला हमें कैसे सुख शांति मिल सकती है। अर्थात गोपियों का ये भाव है कि कहे रत्नाकर जरी है विरह नल में, कि हम तो विरह रूपी अग्नि में वैसे ही प्रदीप्त हो रहे हैं, जल रहे हैं, और उस पीड़ा के परिणाम स्वरूप हमें ये सारा संसार है वो रंग रूप रहित दिखाई दे रहा है। ऊपर से तुम उस निराकार निराकार की साधना करने की बात कर रहे हो, तो भले ही हमें जले पे नमक छिड़कने जैसा कैसे कार्य कर रहे हो, हम उससे कैसे सुख शांति प्राप्त कर सकते हैं, कैसे हम मन में धैर्य धारण कर सकते हैं। गोपियाँ उद्धव से ऐसा प्रश्न करती हैं। आगे कहती हैं, अबर ओ ज्योति को जगाई जरी है कहा, राखो उधो राखो धरी उधो उते अलग अरूप। हे उधो, कि अब हम तुम ये चाहते हो कि हम पहले ही प्रियतम की विरह रूपी अग्नि में जल रही हैं, ऊपर से तुम्हारे आदेश के अनुसार, तुम्हारे उपदेश के अनुसार उस निर्गुण निराकार परमात्मा की ज्योति को जगा करके हम एक और अग्नि को प्रदीप्त कर लें, भला ये तुम्हारा कहाँ का न्याय है। अर्थात हम एक तो विरह अग्नि में जल रहे हैं, ऊपर से तुम कह रहे हो कि उस अलख की ज्योति हम जगाएं, उसकी ज्योति को हम धारण करें, तो ये एक असंभव सा कार्य है, हम ऐसा नहीं कर सकते हैं। और भला उसमें जलने से क्या लाभ है। इसीलिए हे उद्धव, तुम अपने अदृश्य निराकार परमात्मा को अपने पास ही रखो। राखो धारी उदय उते अलख रूप ब्रह्म है। कटाक्ष करती करती हैं कि हमें तुम्हारी चीज़ स्वीकार ही नहीं है, इसलिए तुम अपने उस निर्गुण निराकार परमात्मा को अलख, अर्थात जो दिखाई नहीं देता है, अरूप जिसका कोई आकार नहीं है, निराकार है, निर्गुण है, उसको तुम अपने ही पास रखो। तासो काज कठिन हमारे सरीहे कहा, और उससे हमारा भला तुम्हारे इस निर्गुण की उपासना करेंगे।
तो हमारे साकार प्रियतम की प्राप्ति असंभव हो जाएगी और हमारा उससे कौन सा कार्य सिद्ध हो जाएगा? हमें कोई हमें हमारे उद्देश्य में सफलता नहीं होगी। अर्थात हमारा तो एक ही लक्ष्य है कि हमें श्री कृष्ण की प्राप्ति हो जाए, लेकिन तुम्हारे उस निर्गुण निराकार की साधना करके, उस अलख की ज्योति जला करके साधना के द्वारा भला हमें क्या लाभ होने वाला है, हमें कौन सी सिद्धि प्राप्त होने वाली है? इसलिए तुम व्यर्थ का प्रयास कर रहे हो हमारे साथ, तुम यहाँ से चले जाओ, हमें तुम्हारा निर्गुण का उपदेश नहीं सुनना है। एक ही अनंग सादी साध सब पूरी अब, और अंग रहित आराधी कही है कहाँ। यहाँ पर गोपियाँ कहती हैं, हम एक ही अनंग, अनंग अर्थात कामदेव, कामदेव के समान सुंदर प्रियतम कृष्ण को प्रेम करके अपने इस सुंदर शरीर को झुलसा चुकी। एक ही अनंग सादी, सादी जिसकी साधना करके, जिससे प्रेम करके हमने अपनी साध पूरी की है, हमने अपनी इच्छाएं पूरी की हैं। और जब श्री कृष्ण अब मथुरा चले गए हैं तो हम उनके वियोग में अपने शरीर को झुलसा चुकी हैं। और अब किसी अन्य अनंग, अंग रहित, अंगों से रहित, अर्थात वही तुम्हारा जो निर्गुण परमात्मा है, निर्गुण निराकार ब्रह्म है, उसकी साधना करके आराधी, उसकी आराधना करने से हमें क्या लाभ होने वाला है? अर्थात तुम्हें ऐसे वचन हमें कहने ही नहीं चाहिए। तुम एक असंभव कार्य कर रहे हो जो हमारे साथ हम स्वीकार नहीं करने वाला है। प्रस्तुत पदों में प्रत्येक पद में गोपियों का श्री कृष्ण के प्रति समर्पण, उनकी निष्ठा और सगुण भक्ति के प्रति उनका समर्पण दिखाई देता है। विद्यार्थियों, ये एक ये मध्यकाल की आवश्यकता भी थी जो तत्कालीन भक्त कवियों ने की थी कि निर्गुण और सगुण में कौन सी भक्ति अधिक सर्वप्रिय हो सकती है, लोकप्रिय हो सकती है, सर्वसाधारण के प्रिय हो सकती है। तो उस निर्गुण और सगुण के विवाद में कवियों ने, भक्तिकालीन कवियों ने सगुण भक्ति को अधिक श्रेष्ठता प्रदान की थी। आधुनिक काल में रत्नाकर ने उसी प्रसंग को उठा करके यहाँ पर इस काव्य की रचना की है कि निर्गुण भक्ति के स्थान पर सगुण भक्ति अधिक सहज ग्राह्य है। गोपियों के माध्यम से इसी विचार को यहाँ प्रस्तुत किया गया है। अगला पद है विद्यार्थियों, कर बिनु, कर बिनु कैसे गाय दुही ही हमारी वह, पद बिनु कैसे नाची थिरकी रिझाई कही रत्नाकर बदन बिनु कैसे चाखी माखन बजाई बेनु गोधन गवाइए है। देखी सुनी कैसे द्रग श्रवण बिना ही हाय, भोरे ब्रजवासन की विपत्ति बराई है। रावरो अनूप कोई अरूप अलग अरूप ब्रह्म, ऊधो कहो कौन दो हमारे काम आई है।
प्रस्तुत पद में उन्होंने गोपियों ने कहा है कि तुम निर्गुण निराकार की उपासना करो। तो गोपियाँ अपनी सरल ग्रामीण बुद्धि से बहुत ही सीधा सा प्रश्न पूछती हैं, लेकिन उसका मर्म बहुत गहन है। कर बिनु कि हाथों के बिना भले हमारी गाय उन्होंने कैसी दुही। उद्धव का कहना है कि कृष्ण ही निर्गुण निराकार ब्रह्म है। हे उद्धव, तुम जिस निराकार ब्रह्म की उपासना करने का हमें उपदेश देते हो, तो गोपियाँ बहुत ही सरलता से, सहजता से कहती हैं कि जब तुम्हारा ब्रह्म हम बिना हाथ पैरों का है तो भला वह हमारी गायों को कैसे दूह सकेगा? या फिर कृष्ण ही ब्रह्म है तो उन्होंने हमारी गायों को कैसे दूहा? पद कैसे नाचे थिरकी रिझाइए? और तुम कहते हो कि ब्रह्म तो बिना आकार का है, उसके पद नहीं है, पै हाथ मुंह कुछ भी नहीं है, तो वो कैसे थिरक थिरक करके हमारे समक्ष रास रचाया करते थे और यमुना के किनारे, यमुना के कछार पर हम उनके साथ नृत्य किया करते थे। भले बताओ, अर्थात भाव यह है कि प्रियतम कृष्ण को अपने हाथों से हमारी गाय धो लेते हैं, पर तुम, परंतु तुम्हारा निर्गुण निराकार ब्रह्म ये नहीं कर पाएगा। और हम तो कृष्ण का नृत्य देख देख करके रीझती रहती हैं, तो क्या तुम्हारा निर्गुण ब्रह्म भी नृत्य करके हमें रिझा पाएगा? अर्थात ऐसा असंभव है। कहे रत्नाकर बदन बिनु कैसे चाखी। और हम तो यहाँ गोपिकाएं हैं, गोपालक हैं, गायें रखते हैं, हमारे कृष्ण तो अपने मुखमंडल से हमारा माखन चखा करते थे, दूध पिए, तो तुम्हारा जो निर्गुण ब्रह्म है वो बिना मुख के कैसे माखन चख सकेगा, कैसे उसका रस आस्वादन करेगा? अर्थात हमारे जो ये प्रश्न हैं, हमारे जो तर्क हैं, अकाटे हैं, भला तुम उनका क्या उत्तर दे सकते हो? अर्थात जिस तुम्हारा तो जो निर्गुण निराकार परमात्मा है उसका मुँह ही नहीं है, तो वो कैसे मक्खन चख सकता है? माखन बजाई बेनु गोधन गवाई है, और वो माखन बजाई, अर्थात माखन गलत शब्द है यहाँ पर, बांसुरी आएगा कि बांसुरी बजा करके जो ग्वालों को नचा सकता है वह निर्गुण निराकार ब्रह्म बिना आंखों और कानों के कैसे भला हमें देख सक, देखी सुनी कैसे दृग श्रवण बिना ही हाय। अर्थात दृग, नेत्र, श्रवण, कान, उन सब के बिना कैसे वो देख सकता है, कैसे हमारी बात सुन सकता है। भोरे ब्रजवासन की विपत्ति बराइयो, तुम ऐसे उस बिना मुंह माथे वाले हाथ पैर वाले ब्रह्म की कल्पना करके हमारे समक्ष हम सीधे सहज निर्व्याज जो ब्रजवासी हैं उनकी विपत्ति को और अधिक बढ़ा ही रहे हो, न कि उनकी विपत्ति को कम कर रहे हो या समाप्त कर रहे हो। विपत्ति बराई है अर्थात विपत्ति को और अधिक द्विगुणित कर रहे हो। रावरो अनूप कोई अलख अरूप ब्रह्म, तुम्हारा जो ब्रह्म है, रावरो आपका जो अनूप है, अलख है, अरूप है, जिसका कोई रूप नहीं है। ऊधो कहो कौन दो हमारे काम आई, अर्थात भले जो तुम्हारा अनोखा अदृश्य अलक्ष्य परमात्मा है वो हमारे क्या काम आ सकता है। अर्थात सीधी सादी जो सांसारिक उपयोगिता है उसके अनुसार भले ही तुम्हारा ये निर्गुण निराकार निर्व्याज ब्रह्म है, हमारे कोई काम नहीं आ सकता, इसलिए तुम हमें ये उपदेश मत दो, यहाँ से चले जाओ।
प्रस्तुत पद जैसा कि जो निर्गुण निराकार ब्रह्म है, तुलसी ने भी कहा है, कर बिन करम करे विधि नाना, अर्थात बिना हाथ के ही विधि है, परमात्मा है, वो विभिन्न प्रकार के कर्म करते हैं। कबीर का भी एक ऐसा ही पद है, जाके मुँह माथा नहीं, ना ही रूप अरूप, पुहुप बास्ते पात्रा ऐसो तत्व अनूप। अर्थात ये भाव साम्य है, जब आप व्याख्या करते हैं तो ऐसे कवियों के मिलते जुलती पंक्तियों का उदाहरण आप व्याख्या में दे सकते हैं। धन्यवाद विद्यार्थी।